हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे React Query DevTools in our React version 19। जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि फाइनली आज हम हमारा एक न्यू React Query का डेव टूल्स को इंस्टॉल करने जा रहे हैं। क्या होता है इसका मतलब मैं आपको बताता हूँ। जब भी हम कोई नॉर्मल React 19 में काम करते हैं हमें एक चीज़ मिलता है and that is guys, Chrome में हम कंपोनेंट्स जो हमारा React का जो डेव टूल्स है वो हम इंस्टॉल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये, uh, कंपोनेंट्स है and then we have this profiler, ठीक है। तो ये हम इस बेसिकली इसके थ्रू हमें ये पता चलता है कि हमारे इसमें कितने ऐप्स है, जो भी state management, children props, client, जो कुछ भी ये हम चेक करते हैं। ये था हमारे React वर्जन के लिए, जो भी वो React प्रोजेक्ट के लिए। बट अगर आप TanStack Query या React Query पे काम कर रहे हो तो उनका अपना खुद का भी एक डेवलपर टूल्स होता है, जहां पे हम क्या कर रहे थे, कल के दिन मैंने वीडियो बनाया कि आप कैसे एपीआई डेटा को फेच कर सकते हो with the help of React Query, जो कि हम पहले React वर्जन 19 में भी कर सकते थे, but this is one of the like simplest तरीका। एरर स्टेट, लोडिंग स्टेट सब बता दिए, बट हम हर बार उसके डेटा को गेट करने के लिए नेटवर्क टैब पे जाते थे, ऐसे देखते थे, हाँ भाई पेलोड क्या है, प्रीव्यू क्या है, रेस्पॉन्स क्या है, हेडर्स में क्या सीन चल रहा है, ठीक है, ये हम करते थे। बट क्या हो कि लाइक कुछ ओपन ना करना पड़े, एक डेवलपर टूल्स उस पर क्लिक कर दो, पूरा डेटा मुझे मिल जाए, तो होगी ना कितनी ऑसम वाली बात। तो वही है आपका डेवलपर टूल्स। तो, अ, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। Source Code बिल्कुल फ्री है, कोई टेंशन नहीं। तो बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो डेव टूल्स पे आपको जाना है। देखो इस डेव टूल्स को पाने के लिए हमें इसको इंस्टॉल करना पड़ता है, ठीक है। एंड बाय डिफॉल्ट हमें ये React या बेसिकली TanStack Query के साथ नहीं मिलता है। And let's go to our latest, uh, TanStack Query version 5, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, if you want to install the dev tools in your React application then we need to install ये वाला पर्टिकुलर पैकेज, जिसमें आप देख सकते हो, uh, the dev tools are separate package, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, it's totally, uh, different and that you need to install. तो उसके लिए TanStack यहाँ पे आप देख सकते हो with the help of node package manager npm, PNPM use कर सकते हो, यार्न यूज कर सकते हो, you can use the burn, ठीक है। तो, uh, at the rate TanStack forward slash React Query dev tools, ठीक है, ठीक है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। मैंने की कॉपी, मैं चलता हूँ अपने सिंपल वीएस कोड एडिटर पे, यहाँ पे मैं आता हूँ। ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट मेरा रन कर रहा है, but at the, uh, right hand side आप देख सकते हो कि मल्टीपल आप ये बेसिकली प्लस पे जब क्लिक करते हो ना गाइस, तो होता क्या है कि आपका एक नया सेल स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास पावर सेल ऑलरेडी पड़ा हुआ है ये। And if you want to know कि मेरा ये किस तरीके से दिखाई दे रहा है, क्योंकि आपका बहुत सिंपल दिख रहा होगा, so let me know in the comment section, है ना, कि, अ, आपकी मर्जी, आप लिख दो terminal new look, basically terminal है, टर्मिनल का ये लुक कहाँ से आया, तो कुछ आपकी मर्जी है ना। सो इसको मैं क्लीन करता हूँ, लेट चेक इट आउट, कुछ है ऑल राइट, ठीक है। तो मैं हमारे इसके अंदर जा चुका हूँ। अब कंट्रोल एंड देन वी, ठीक है, आप ध्यान से देख सकते हो, थोड़ा सा मैं क्या जूम कर सकता हूँ, वो ऑसम परफेक्ट, क्या मज़ा आ गया ये देख के। देखो So this is the query npm install at the rate TanStack forward slash react hyphen query hyphen dev tools, ठीक है। एंड मैं इसको एंटर हिट कर रहा हूँ। सो द मोमेंट इंस्टॉल होता है उसके बाद मुझे कुछ भी नहीं करना, आप जादू देखना बस, ठीक है। एंड या बूम गाइस सी इंस्टॉल हो गया है। मुझे यहाँ पे आ, या यहाँ पे मुझे एक चीज़ करना पड़ेगा, मुझे कहाँ पे बताता हूँ, ऐप डॉट जेएसएक्स फाइल पे। अब मुझे वो जो मेरा डेवलपर टूल्स है वो मुझे यहाँ पे चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए भी एक बार हम चल लेते हैं कि कोड क्या था उसका। Okay so for next thirteen plus, all right, ठीक है, ये तो नेक्स्ट थर्टीन है बट हम अभी React पे काम कर रहे हैं। You can import the dev tools like कुछ इस तरीके से, एंड then या परफेक्ट सी देखो हमें उसको इंपोर्ट करना है, ठीक है, नो मैटर what हमें उसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो मैं कर लेता हूँ इंपोर्ट। आपका जो भी मेन है वहाँ पे आइएगा। जैसे मैंने यहाँ पे query client, query client provider already import कर चुका हूँ फ्रॉम our React query. So now अब मैं React Query DevTools को इंपोर्ट कर रहा हूँ from our TanStack React query dev tools, ठीक है, परफेक्ट। अब सिर्फ इंपोर्ट करने से तो होगा नहीं, अब मुझे इसको एक जगह पे रखना भी पड़ेगा ताकि पूरा एप्लीकेशन React एप्लीकेशन में मुझे वो मिल जाए, है ना, वो डेव टूल्स। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, देखो यहाँ पे ये जो एक पर्टिकुलर लाइन दिख रहा है, React query dev tools initial is open false. तो इनिशियली इन्होंने फॉल्स रखा बट हम वो नहीं रखेंगे। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ एंड ये जो पर्टिकुलर दिख रहा है आपको यहाँ पे, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, ठीक, यहाँ पे आप चाहो तो इसके ऊपर इसके नीचे जहाँ पे, बट इसके अंदर होना चाहिए, हाँ बाहर नहीं। यहाँ पे आपने पेस्ट कर दो, ठीक है। अगर मैं चलो फिलहाल के लिए मैं यही रखता हूँ एंड यहाँ पे मैं आता हूँ, ऑल राइट। तो डेटा तो मुझे दिख रहा है, मेरे को वो मेरा जो एग्जैक्टली डेव टूल्स है वो मुझे मिल गया, बट वो ना पीछे है, ये देखो मेरे यहाँ पे, ये देखो मैं ओके सॉरी मैं वहाँ पे दिखा रहा था बट यहाँ पे मैं आप लोगों को ये ये या दिस इज इट या ठीक है। तो ये जो दिख रहा है पर्टिकुलर, ये वाला जो, ये वाला जो पर्टिकुलर दिख रहा है, इसलिए अगर आप देखोगे मेरे thumbnail, thumbnail, thumbnail you know, तो वहाँ पे आप देखना कि ये वाला एक आइकन मैं ऑलवेज रखता हूँ। यहाँ पे एक React का आइकन है, एक React Query की आइकन है, एंड देन थर्ड वन जो आइकन है ना वो हमारे React Query DevTools का है। तो आई होप अब आपको पता चल गया होगा कि थंबनेल पे हमने वो क्यों एक आइकन रखा था, वो बेसिकली आपके डेव टूल्स का होता है। एंड ये कितना एक चिल वाइब दे रहा है ना, ऐसा लग रहा है बीच है जहाँ पे जाके आप रिलैक्स कर रहे हो, शर्ट का कलर भी आप देख सकते हो, है ना। तो कुछ वो इस तरीके से, एंड वो यहाँ पे नीचे है, मैं कुछ इस तरीके से रख देता, कोई नहीं, आप समझ जाना कि आपको ये मिल गया है। And let me know in the comment section आपको ये मिला है नहीं। सो मैं इस पर क्लिक करने जा रहा हूँ, ठीक है। सो द मोमेंट मैं क्लिक करता हूँ, सो गाइस जस्ट मैंने उस पर क्लिक किया तो मुझे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, बट मैंने इसको बहुत ज़्यादा जूम किया अभी, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो we have this query, we have this mutations, and queries पे क्लिक करते हुए we have this fresh, fetching, paused, stale time and then inactive, ठीक है। फिलहाल अभी यहाँ पे कुछ भी मुझे डेटा मिल नहीं रहा है। तो यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर पार्ट दिख रहा है, ये यहाँ पे मैं इसको शो एंड then hide कर सकता हूँ टॉगल, तो अभी मैंने इसको हाइड कर दी, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, let's do one thing, home पे मैं जाता हूँ, है ना, एंड uh, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। अभी देखो बहुत छोटा दिख रहा है आपको, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, अब ये जो मेरा फेच React Query उस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। यहाँ पे अब मैं इस पर क्लिक करूँगा एंड बूम गाइस, देखो डेटा मुझे आ गया है। बट एक चीज़ आप नोटिस करना कि हमारे ये जो TanStack Query है, या एक सेकेंड, या यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो हमें एक क्वेरी यहाँ पे मिल चुकी है। याद है हमने क्वेरी की में एक वैल्यू पुट की थी एंड वो ये है, इसलिए हम वो पुट करते हैं एंड वो हमेशा यूनिक इसलिए होना चाहिए क्योंकि इसके बेस पे अब ये मेक श्योर करेगा कि डेटा हमारा कैश पे है या नहीं, वो स्टेल हुआ या नहीं, उसको वापस फेच करना है या नहीं, बहुत सारी चीज़ें होती है। सो ये पोस्ट यहाँ पे आगे मैं ना जूम कर देता हूँ, ठीक है। सो देखो डेटा यहाँ पे है, आई मीन फ्रेश पे जीरो दिख रहा है फेचिंग, बट यहाँ पे आप नोटिस करना ये जो स्टेल वाला जो टाइम है यहाँ पे मुझे वन वाली वैल्यू आ रही है। तो हमारा जो अपकमिंग वीडियो होगा वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा what this stale exactly means and ये जो फ्रेश है इसका क्या मतलब होता है एंड इनएक्टिव, ठीक है। तो ये असेंडिंग डिसेंडिंग आप यहाँ पे कर सकते हो, search by status and all, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे चीज़ें हैं जो अगर इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्वेरी की डिटेल्स क्या है, ठीक है। Then we have this refetch, invalidate, reset, remove, ठीक है, इतने सारी चीज़ें हैं। एंड यहाँ पे देखो कितना ईजी हो गया अब मेरे लिए, वरना हर बार मैं कंसोल पे जाता था एंड मैं ये देखता था कि डेटा में मुझे जो मिल रहा है एज अ रेस्पॉन्स वो क्या मिल रहा है, एंड मैंने लिमिट तीन का कर रखा है तो मुझे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ही मिल गया। ये मैंने कंसोल किया बोल के नहीं, ये मुझे बाय डिफॉल्ट दे रहा है। So this is the beauty कि ना तो मुझे अब कंसोल टैब पे जाना है, ना मुझे नेटवर्क के टैब पे जाना है, सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएगा। मैं फर्दर इसको और आई मीन इस तरीके से ओपन कर सकता हूँ, ठीक है। तो जिसमें यूज़र आईडी है, we have this ID, we have this title and then we have this body. मैं कॉपी कर सकता हूँ, मैं इसको एडिट कर सकता हूँ, मैं इसको डिलीट कर सकता हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं। This is our data explorer and then further we have query explorer also. And इस क्वेरी एक्सप्लोरर पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको देखने मिलेगी, ठीक है। जिसमें से एक तो ये आपकी क्वेरी है, ये आपके ऑप्शन है, जिसमें से ये बहुत इंपॉर्टेंट है and that is your G C time. What is this G C time? This is your garbage collection time. ये मैं इस आई मीन इसके ऊपर मैं कल वीडियो बनाऊंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ये गार्बेज कलेक्शन टाइम ही आपका कैसे है जो बाय डिफॉल्ट React Query आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है। मतलब एक बार डेटा फेच की बाय डिफॉल्ट वो कैश में चला गया। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको ऑब्जर्वर है, क्वेरी की है, पोस्ट है, क्वेरी है, स्टेट से is fetching, optimistic and all, ये सब वो है। तो एटलीस्ट uh, मुझे लग रहा है कि यहाँ पे क्वेरी की दिखा रहा है, क्वेरी फंक्शन देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, ऑब्जर्वर है, क्वेरी की है, ठीक है। बट या इसको फिलहाल आप रहने दीजिए, बट जो भी हो इतने सारे चीज़ें तो आपको यहाँ पे मिल ही रहा है, ठीक है। म्यूटेशंस पे भी हम आएंगे। देखो क्वेरीज एंड म्यूटेशन का एक सिंपल सा फंडा आप ये समझ लो कि जब आप क्वेरी करते हो, हम जब useQuery यूज करते हैं to fetch the data, to get the data from the server, simple. But once जब आप वो डेटा को गेट कर लेते हो then we need to perform some operations, right. For example मुझे कुछ ऐड करना है, लेट से मुझे कुछ डिलीट करना है, लेट से मुझे कुछ अपडेट करना है। तो सिर्फ डेटा फेच को छोड़ के ये जो ऐड, डिलीट, अपडेट, ये जो ऑपरेशंस होते हैं ना, तो वो हम useMutation हुक उसकी मदद से करते हैं। तो इन दोनों में ये डिफरेंस है। useQuery की मदद से आप डेटा फेच करोगे, उसके बाद जो भी उसमें ऑपरेशंस परफॉर्म करना है उसके लिए हम useMutation यूज़ करते हैं। फिलहाल तो हमने कुछ किया नहीं तो वो इस तरीके से दिखा रहा है, बट क्वेरीज में फिलहाल हाँ मेरे पास एक क्वेरीज है जिसका डेटा ये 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 है, इसका कैश में ये बेसिकली तीस मिनट तक रहेगा एंड uh, ये आपको कल पता चल जाएगा, चलो कोई नहीं। बट या I think this is it. So, uh, इसको गाइस uh, मैं अब एंड कर रहा हूँ आज इस वीडियो के लिए। I know video छोटा था बट इंपॉर्टेंट था क्योंकि अब सब कुछ हमें यहाँ पता चलने वाला है। एंड uh, मुझे बस एक चीज़ आप ये बताना गाइस कमेंट करके कि <laughs> भगवान जाने मुझे इतना छोटा क्यों दिखाई दे रहा है ये, देखो ना इतना छोटा, मैंने जूम किया तब जाके तो इतना आपको, वरना बहुत छोटा दिख रहा है मुझे ये। So let me know in the comment section क्या आपको भी ये छोटा दिखाई दे रहा है या नहीं, ठीक है। सो या गाइस मिलता हूँ मैं आपको कल के वीडियो में, एंड कल का वीडियो और भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब हम देखने जा रहे हैं गार्बेज कलेक्शन टाइम, जो कि आपका पहले कहलाता था कैश टाइम, एंड ये कैसे को समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो या गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। हमारे इस प्लेलिस्ट को, React प्लेलिस्ट को चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि वो तो कंप्लीट हो चुका है। अब हम उनके लाइब्रेरी को चेकआउट कर रहे हैं। React की मदद से हमने कंप्लीट वेबसाइट भी बनाई है, तीन घंटे का एकदम परफेक्ट आप लोगों के लिए ऑसम वेबसाइट, इसको भी जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड TanStack तो अब हमारा स्टार्ट हो ही चुका है, ठीक है। सो गाइस अब मिलता हूँ मैं आपको कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.